इसरे घर में जा पहुची, वहां भी एक आदमी खटिया पर सोया हुआ था, चुडेलना उसको देखकर फूक मारी, लेकिन इस बार उसके फूक का आसर उस पर ही उल्टा पड़ गया और उसका ही शरीर खुजलाने लगा, ऐसा इसलिए हुआ क्यूंकि जिस आदमी पर चुड चुडेल कर चुडेल को दूर फेक दिया, इस घटना के बाद चुडेल ने ऐसा फिर कभी नहीं किया, एक दिन सुबह सुबह चुडेल बाहर घुमने निकल पड़ी और राजु नाम का एक लड़का खटिया पर लेटा हुआ था, वहां से चुडेल जा रही थी, चुडेल चुडेल ने उस पर एक फूक मारी, राजु का शरीर खुजलाने लगा, खुजलाते खुजलाते राजु परिशान हो गया, चुडेल को हसी आ गई, हस्ते हस्ते वो चुडेल दूसरे घर में जा पहुची, वहां भी एक आदमी खटिया पर सोया हुआ था, चुडेल ना उ उसके फूक का असर उस पर ही उल्टा पड़ गया, और उसका ही शरीर खुजलाने लगा, ऐसा इसलिए हुआ क्यूंकि जिस आदमी पर चुडेल ना अपनी फूक मारी थी, वो असल में एक पुजारी था, और उसके पास देवी मा का कवच था, उसका वो कवच फेल कर भी नहीं किया, एद दिन सुबह सुप